सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज एक ऐसे सब्सटेंस के बारे में हम जानेंगे जिसका प्रयोग MEDICINE के रूप में भी लिया जाता है। यह सब्सटेंस हमारी बॉडी द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है तथा हमारी बॉडी को एनर्जी प्रदान करने के साथ कई अलग-अलग कार्य भी करता है। यह सब्सटेंस जब हमारे शरीर में कम हो जाता है तो इसकी कमी को आउटर सोर्सेज द्वारा दूर किया जाता है। इसका नाम है L carnitine, जिसे हम levocarnitine भी कहते हैं। हम जानेंगे levocarnitine क्या है, ये किस किस फॉर्म में अवेलेबल है, मेडिकल स्टोर पे हम किस नाम से इसको खरीद सकते हैं, इसके यूजेस क्या क्या होते हैं, सामान्य पेशेंट में इसका प्रयोग क्या लिया जाता है, क्या weight loss में इसका प्रयोग लिया जा सकता है, बॉडी बिल्डर तथा जिम जाने वाले व्यक्ति इसका प्रयोग ले सकते हैं, और भी अन्य यूजेज इसके हम जानेंगे। हम जानेंगे इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं और video के लास्ट में हम जानेंगे इसकी डोजेज क्या रहती है, बच्चों में तथा बड़ों में कितनी दी जाती है, क्या सावधानी रखनी होती है। ये सभी बातें जानने के लिए video को बिना स्किप के अंत तक देखें, जिससे कि पूरी जानकारी आपको levocarnitine के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दादीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। levocarnitine हमारे शरीर में पाए जाने वाले एक ammonium compound carnitine का एक रूप है, जिसे हम amino acid derivative भी कहते हैं। यह carnitine कई अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जैसे कि levocarnitine, dextrocarnitine, acetyl L carnitine, propionyl L carnitine, अलग-अलग प्रकार के होते हैं। और इसमें जो levocarnitine, जो l carnitine है तथा डी carnitine है, यह दोनों ही प्रमुख है। जो L carnitine है, जिसे हम levocarnitine कहते हैं, यह हमारे शरीर में जो सेल्स है, इसमें जो पावर बैंक है माइटोकॉन्ड्रिया, इसमें फैटी एसिड के चेन को मेटाबोलाइज करने का कार्य करता है और इसको मेटाबोलाइज करने के बाद में हमारे शरीर में एनर्जी प्रदान करता है। हार्ट, लीवर, स्केलेटल मसल सबको ताकत प्रदान करने का कार्य करता है। levocarnitine ओरल प्रिपरेशन जैसे टेबलेट तथा सस्पेंशन में अवेलेबल है, साथ ही इंजेक्शन में भी अवेलेबल है। इस video में हम levocarnitine की जो ओरल प्रिपरेशन है जैसे टेबलेट तथा सस्पेंशन, इसके बारे में जान रहे हैं। levocarnitine जो टेबलेट है ये आपको सिंगल साल्ट टेबलेट जिसमें सिर्फ और सिर्फ levocarnitine L carnitine के नाम से आता है मिल जाती है। साथ ही कॉम्बिनेशन के साथ में मिल जाती है, जैसे levocarnitine के साथ में आपको amino acid मिल जाएगा, मिथाइल कोबालामिन मिल जाएगा, फोलिक एसिड मिल जाएगा। इस तरह की जो टेबलेट है कॉम्बिनेशन टेबलेट, इसका video मैं पहले ही बना चुका हूँ। यदि अभी तक आपने उस video को नहीं देखा तो पर आई कार्ड पर क्लिक करके levocarnitine के साथ अदर कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है उसका video देख सकते हैं।
यहाँ अगर levocarnitine tablet तथा सस्पेंशन के स्ट्रेंथ की बात करें तो जो टेबलेट आती है यह 330 मिलीग्राम तथा 500 मिलीग्राम दो अलग अलग स्ट्रेंथ में आती है। और जो इसका ओरल सॉल्यूशन है यह एक ग्राम प्रति 10 एम एल की पैकिंग में आता है। और जो बच्चों में प्रयोग लाई जाने वाली सिरप है यह आपको 500 मिलीग्राम प्रति 5 एम एल के स्ट्रेंथ में मिलती है। और जो सॉल्यूशन है एडल्ट में प्रयोग लिया जाता है जिसका स्ट्रेंथ एक ग्राम प्रति दस एम एल है, ये शुगर फ्री में भी अवेलेबल है, जो डायबिटीज़ के पेशेंट भी इसको ले सकते हैं। अगर हम यहाँ पे जानें इस l carnitine को हम क्या नाम से मेडिकल स्टोर पे खरीद सकते हैं, क्या इसकी ब्रांड नेम होती है, तो कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम है जैसे कि Carnitor tablet, Carnisure tablet, Carnimac tablet, Nucarnit tablet. यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे भी मिल जाएंगे और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको मिल जाए। अगर उसका कॉम्पोजिशन l carnitine है तो उसे आप ले सकते हैं और सभी का एक जैसा ही असर होता है। अब अगर इसके प्राइस की बात करें कितने रुपये मिल जाती है, तो यह जो टेबलेट है l carnitine, सभी ब्रांड की अलग अलग प्राइस होती है। जो एवरेज प्राइस है 500 मिलीग्राम की टेबलेट की, उसको मैं यहाँ पे बता देता हूँ, वह होती है तीन सौ पचास रुपये से लगाकर तीन सौ अस्सी रुपये प्रति दस टेबलेट। ये अलग अलग हो सकती है, एवरेज प्राइस मैंने बताई है। और जो ओरल सस्पेंशन बच्चों में दिया जाता है थर्टी एम एल का आता है, यह आपको दो सौ पचास रुपये से लगाकर दो सौ अस्सी रुपये की एम आर पी मिल जाता है। जो भी सस्ता मिले उसे आप ले सकते हैं। अब अगर इसकी यूजेस की बात की जाए, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, तो levocarnitine जैसा हमने जाना था carnitine का एक derivative है, carnitine का एक रूप है, तो इसका प्रयोग carnitine की डेफिशिएंसी को दूर करने के लिए लिया जाता है। carnitine जब हमारे शरीर में कम हो जाता है उसे हम carnitine की डेफिशिएंसी कहते हैं। हालांकि यह बहुत ही रेयर होने वाली डिजीज़ है, सामान्यतः नहीं होती, लेकिन फिर भी यदि किसी व्यक्ति में होती है तो व्यक्ति को मांसपेशियों में कमजोरी होना, मांसपेशियों की जो टोन है वह कम हो जाएगी, थकान व्यक्ति को महसूस होगी, इरिटेबिलिटी व्यक्ति को रहेगी, साथ ही डाइजेशन का कमज़ोर हो जाना, स्लो मूवमेंट होना, यह समस्या होती है। और यह इसकी कमी से मुख्य रूप से लीवर, हार्ट तथा किडनी कमज़ोर हो जाते हैं। तो यह सभी कमी हो जाती है carnitine की डेफिशिएंसी के कारण, और यह कमी जब होती है तो यह टेबलेट देके उसकी कमी को दूर किया जाता है। carnitine की डेफिशिएंसी हुई है, इसको जानने के लिए मुख्य रूप से डॉक्टर द्वारा ब्लड इन्वेस्टिगेशन तथा यूरिन इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। तो अगर किसी व्यक्ति को carnitine की डेफिशिएंसी है, carnitine की कमी है, उसको दूर करने के लिए इसका प्रयोग लिया जा सकता है। इसका दूसरा यूज़ है जो किडनी डायलिसिस के पेशेंट है, उनमें जब किडनी डायलिसिस किया जाता है तो carnitine बॉडी से बाहर निकल जाता है, carnitine की कमी हो जाती है। तो उस carnitine की कमी को होने से रोकने के लिए, मतलब प्रिवेंशन ऑफ carnitine deficiency, उसमें भी इसका प्रयोग लिया जाता है, जो किडनी डायलिसिस के एंड स्टेज के पेशेंट में लिया जाता है।
अब बात आती है क्या इस टेबलेट को लेकर weight loss किया जा सकता है। तो weight loss के लिए इस टेबलेट के बारे में जो रिसर्च हुए हैं उसमें कुछ बातें सामने आई है। पहली बात कि यह जो टेबलेट है सिर्फ उसी फैट को बर्न करेगा जिसमें व्यक्ति के शरीर में 15 से 20 प्रतिशत फैट है। अगर इससे ज़्यादा फैट है तो उसमें ये काम नहीं करती। और सामान्यतः देखा गया जो व्यक्ति ओबेसिटी के पेशेंट होते हैं, जो अपना फैट बर्न करना चाहते हैं, उनमें 20 प्रतिशत से ज़्यादा फैट होता है। तो जो ओबेसिटी के पेशेंट है, बहुत ज़्यादा उनका वजन है, वो फैट लॉस करना चाहते हैं, तो उनमें ये वजन कम करने में सहायता नहीं करेगी। यह सिर्फ उन्हीं व्यक्तियों में करेगी जिनके शरीर का जो फैट का लेवल है वो 15 परसेंट से लगाकर 20 परसेंट है। यह सामान्यतः देखा जाता है जो जिम करने वाले, एक्सरसाइज करने वाले, एथलीट करने वाले व्यक्ति होते हैं, उनमें यह फैट होता है। या आपने काफ़ी समय से एक्सरसाइज नहीं की है तो आप में शुरुआती फैट है तो उस समय आप इसको ले सकते हैं। इसको जब आप लेते हैं तो इसके साथ में आपको लो फैट की डाइट लेनी होती है, जिससे कि बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलता है। अब अगर बात एक्सरसाइज करने वालों की, जिम जाने वालों की आई है, तो बॉडी बिल्डिंग भी इसमें एक महत्वपूर्ण पार्ट है। जो व्यक्ति बॉडी बिल्डिंग करते हैं वह भी कई बार L carnitine का प्रयोग करते हैं। क्या उनको करना चाहिए, क्या फ़ायदा होता है, इसको भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। जो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, जो जिम जाते हैं, उन्हें अक्सर अपने फैट को बर्न करके मसल्स को स्ट्रेंथ तथा मसल्स को शेप देना होता है। तो जो 15 से 20 परसेंट का फैट है वो बॉडी बिल्डिंग के साथ में ये टेबलेट कम कर देती है, साथ ही मसल्स में मजबूती देती है, मसल्स को टोन प्रदान करती है, साथ ही आपके शरीर में यह स्टेमिना भी प्रदान करती है, मसल्स को पावर भी देती है, जिससे कि जो वेट लिफ्टिंग होती है वो भी आसानी से हो सकती है। इसलिए जो जिम जाने वाले व्यक्ति वो L carnitine का प्रयोग करते हैं और उनके लिए फ़ायदेमंद भी रहती है। इसके अगले यूज की तरफ बढ़ें तो L carnitine यदि एसिटाइल L carnitine के साथ में दिया जाए तो पुरुषों में प्रजनन संबंधी जो समस्या है उनको भी दूर करने में सहायता करता है, क्योंकि यह स्पर्म की काउंटिंग को बढ़ाता है, स्पर्म की जो मोबिलिटी मूवमेंट है इसको बढ़ाता है, जिससे कि पुरुषों में इनफर्टिलिटी है, जो बांझपन है, वह दूर हो जाता है। इस तरह से इस L carnitine का अलग अलग प्रयोग लिया जाता है जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है। और हो सकता है डॉक्टर इन सभी प्रयोग के अलावा किसी अन्य बीमारी में L carnitine का प्रयोग लें। अब अगर इस L carnitine के साइड इफेक्ट को जानें, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो जो कॉमनली साइड इफेक्ट होने वाले हैं उसमें व्यक्ति को पेट में दर्द हो सकता है, नोजिया होना, वोमिटिंग मतलब उल्टी मतली हो सकती है, साथ ही व्यक्ति को दस्त लग सकती है। ये तो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। और एक सीवियर साइड इफेक्ट है, सीरियस साइड इफेक्ट है, वह है व्यक्ति को सीजर्स हो सकते हैं, कन्वल्जन आ सकते हैं, व्यक्ति को दौरे आ सकते हैं। तो यह कुछ साइड इफेक्ट तौर पर देखा जाता है। यदि ये समस्या अगर आपको हो तो एक बार अपने डॉक्टर से मिलें, जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाए या इसकी डोज को एडजस्ट करके दिया जाए। अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं इस L carnitine tablet सस्पेंशन तथा जो लिक्विड है इसकी क्या क्या डोजेज होती है। तो इसकी डोज अगर एडल्ट के लिए बात करें तो एडल्ट में जो लिक्विड दिया जाता है उसकी डोज इनिशियली एक ग्राम प्रतिदिन दिया जाता है, जिसे दो से तीन अलग अलग डिवाइडेड डोज में दिया जाएगा और प्रत्येक डोज के बीच में कम से कम तीन से चार घंटे का अंतराल होना चाहिए और बाद में मेंटेन डोज के रूप में से एक ग्राम से लगाकर तीन ग्राम तक प्रतिदिन डिवाइडेड डोज में दिया जाता है। यह जो इसका लिक्विड आता है उसकी डोज है। जो टेबलेट है उसकी डोज की अगर बात करें तो 990 मिलीग्राम प्रतिदिन दिया जाएगा। इसे दिन में दो से तीन डिवाइडेड डोज में दी जा सकती है। मतलब यदि आप 500 मिलीग्राम की टेबलेट ले रहे हैं तो दिन में दो बार ले सकते हैं और 330 मिलीग्राम की टेबलेट ले रहे हैं तो इसे दिन में तीन बार ले सकते हैं। और बच्चों में अगर इसकी डोज की बात की जाए तो बच्चों में जो डोज दी जाती है बॉडी के वेट के अकॉर्डिंग दी जाती है और बिना डॉक्टर की सलाह कभी भी नहीं दी जाती। यहाँ पे सिर्फ जो पूरा डोज का सेक्शन मैं आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि डोज का सेक्शन देके आप अपनी मर्जी से टेबलेट लें, आपको कुछ नुकसान कर सकता है, नहीं आप किसी को सलाह दें। बच्चों में जो डोज दी जाती है वह होती है पचास मिलीग्राम प्रति केजी पर डे और डिवाइडेड डोज में दो से तीन दिया जाता है। एग्जाम्पल्स यहाँ पे समझ लेते हैं। किसी बच्चे का वजन अगर बीस किलोग्राम है तो उसे 50 मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी तो ये हो गया एक हज़ार मिलीग्राम प्रतिदिन। तो इसे दो से तीन अलग अलग डिवाइडेड डोज में हज़ार मिलीग्राम पूरे दिन में दिया जाता है। इससे छोटा बच्चा है तो उस हिसाब से इसकी कैलकुलेशन होगी। इस टेबलेट को या सस्पेंशन को हमेशा खाने के साथ में लेना होता है और अगर खाने के साथ आप नहीं ले पाएँ तो खाने के तुरंत बाद तीस मिनट के अंदर अंदर इसको ले लें, जिससे कि बेहतरीन रिजल्ट आपको मिले। यह टेबलेट आप जब लेते हैं तो आपको एक विशेष बात ध्यान रखनी है, इस टेबलेट को खोल के नहीं रखना है, इसको स्ट्रिप में से निकालने के बाद तुरंत ही ले लेना होता है, क्योंकि हाइग्रोस्कोपिक नेचर में होती है, मॉइस्चर ग्रहण कर लेती, नमी ग्रहण कर लेती, जिससे कि खराब हो सकती है। जब इस टेबलेट को आप ले रहे हैं तो कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है। पहली बात तो इस टेबलेट को लेते समय आपको अपना ब्लड जो केमिस्ट्री है उसकी रेगुलर मॉनिटरिंग करनी चाहिए, क्योंकि आपको ये पता चल सके कि जो carnitine है इसका लेवल आपके ब्लड में कितना है। दूसरी बात कि आपका जो ब्लड शुगर है इसको भी मॉनिटर करें, क्या ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा तो नहीं बढ़ गया है, क्योंकि carnitine deficiency में ब्लड शुगर कम हो जाता है और levocarnitine tablet लेने से ब्लड शुगर राइज हो सकता है। तो यह बातें आप ज़रूर से ध्यान रखें। साथ ही अगर प्रेगनेंसी तथा ब्रेस्ट फीडिंग मदर की बात करें तो उनमें ये बिना डॉक्टर की सलाह नहीं दिया जाता। अगर बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, अगर रिस्क ज़्यादा है तो उसको देखते हुए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा उन्हें दी जा सकती है। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी levocarnitine tablet सस्पेंशन तथा चाइल्ड सिरप के बारे में। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपको मिली होगी और video आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि video आपको पसंद आए तो video को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दें, जो पास में बेल आइकन आ रहा है इसको दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे कि आने वाले video के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी video आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.